सद्गुरू, क्रियेटिव माइन्द क्या होता है? आप कितना बड़ा जवाब चाहती है? जितना बड़ा आप देना चाहें अंग्रेजी का शब्द माइन्द कुछ खास नहीं कहता क्योंकि ये बस एक सामान निशब्द है जो मन के विभिन आयामों के बारे में नहीं बताता मन कोई ऐसी एक चीज नहीं है जो यहां रखा हुआ है और कुछ कर रहा है वास्ताव में मन जैसी कोई चीज नहीं होती योगिक संस्कृती में मन नहीं होता एक भौतिक शरीर होता है और एक मानसिक शरीर होता है क्योंकि आप अभी जिसे मन कह रहे हैं वो यादाश्ट और बुद्धी का मेल है आपके शरीर में आपकी कलपना से भी ज्यादा याददाश्त है अगर मुझे आपकी बात करनी पड़े तो चलेगा निश्चित रूप से आपको याद नहीं होगा कि आपकी पर-पर-पर दादी कैसी दिखती थी लेकिन उनकी नाक अभी आपके चहरे पर बैठी हुई है आपको कुछ भी याद नहीं है लेकिन आपका शरीर सौ प्रतिशत याद रखता है दस पीडियां पहले आपकी दादी कैसी दिखती थी आपके शरीर को अभी भी याद है लाखों साल पहले आपके पूरवच कैसे थे आपके शरीर को अभी भी याद है, है न? ये भूला नहीं है और ये भूलेगा भी नहीं है आपका मन इस तरह की आदाश्ट के काबिल नहीं है आपके शरीर के पास सर्बों खर्बों गुना ज्यादा यादाश्ट है आपके दिमाग के तुलना में दिमाग और बॉद्धिक प्रक्रिया की तरफ ये रुजान ये एक यॉर्पिन बिमारी है उन्होंने विचारों को बहुत ज्यादा एहमियत दी ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वो एक दमन किये गए समाज में रहे धार्मिक रूप से दबाया गया समाज जहां अगर आपने किताबों में जो लिखा है उसके अलावा कुछ सोचा तो आपको मार डाला जाता वो लंबे अर्से तक इस तरह रहे इसलिए जब उन्हें सोचने की थोड़ी आजादी मिली और वो जिन्दा रह पाए तो वो अपने विचारों को बहुत ज्यादा गरिमा देने लगे आईए विचार के संदर में समझते हैं आप सोच सकते हैं सिर्फ उसी जानकारी के आधार पर जो आपने पहले से जमा कर रखी है इसका मतलब है कि आप कभी भी कुछ नया नहीं सोच सकते आप इसे रिसाइकल कर सकते हैं आप इसे फैंट सकते हैं आप इसमें उलट पलट और फेर बदल कर सकते हैं पर आप बिल्कुल नया कुछ नहीं सोच सकते, कुछ नया बाहर निकालना विचार की प्रकृती में ही नहीं है, ये सिर्फ अतीत को रिसाइकल कर सकता है, इसका मतलब है कि अगर आप खुद को अपनी विचार प्रक्रिया के हवाले कर देते हैं, अगर आप इसे बहुत आया कभी भी नहीं होगा, तो विचार को इतना महत्व देने की जरुरत नहीं है, इस संस्कृती में विचार को कभी इतना महत्व नहीं दिया गया, वो बस आपका मनो-वैग्यानिक ड्रामा है, हम इसे ज्यादा एमियत नहीं देते, क्योंकि ये आपका नाटक है, आपका प्रकृति को आपके लिए महत्वपूर्ण है, किसी दूसरे का नाटक उनके लिए महत्वपूर्ण है। बुद्धी की तुलना में। योग की पद्धिती में मन को 16 हिस्सों में देखा जाता है। उन 16 हिस्सों को और भी विभाजित किया जाता है। और उन्हें 84 हजार हिस्सों तक ले जाया जाता है। 84,000 की बात करनी हो तो पहले से ही कुछ लोग हैं जो मना कर रहे हैं तो मैं इसे 4 बना दिता हूँ मैं 80 को निकाल रहा हूँ ठीक, मैं आप पर रहम कर रहा हूँ केवल 4 4 बुनियादी हिस्से इन में से एक बुद्धी है आज की आधुनिक दुनिया में हम बे मतलब बुद्धी को बहुत ज्यादा महत्व दे रहे हैं और इसके लिए हम भारी कीमत चुकाएंगे आप ऐसी स्थिती में होंगे जहां आपको सब कुछ पता होगा लेकिन आपको जीवन के महत्व का कुछ मालूम नहीं होगा सच में आज कल आप देखेंगे कि बच्चों के साथ ये हो रहा है पहली बार आप इस पीडी में 10-12 साल के बच्चों को देखे वो बोर होते हुए दिखते है 10-11 साल के उम्रों में आपको पता ही नई था कि बोरियत क्या होती है ये नामुम्किन था जिन्दा होना और इधर उधर देखना ही रोमान चक होता था आप 10-12 साल के बच्चों को देखे सब ही बोर होते दिखाई देते हैं क्योंकि उन्होंने अपने फोन के स्क्रीन पर सारा ब्रहमान देख लिया है उन्हें सब पता है और खासकर पश्चेमी देशों में आप देखेंगे कि 8-10 की उम्र में बच्चे वाकई बोर हो चुके होते हैं स्कूल की बसों में वो सब इस तरह बैठे रहते हैं बोर क्योंकि जब तक आप 12 के हुए आपका एक लव अफेर हो चुका है आप जानते हैं ब्रेक अप क्या होता है आप जानते हैं कि उससे बाहर कैसे आना है आपने सराप चकली है आपने ये देख लिया है शायद आप हर तरह की शारिरिक चीजों से गुजर चुके हैं और आप ब्रहमांड को भी जानते हैं अब और क्या बचा 15 का होने तक कई लोगों के लिए जिन्दा रहने का वाकई कोई मकसद नहीं बचता आपको हैरान नहीं होना चाहिए अगर यही कल्चर चलता रहा मैं नहीं कह रहा हूँ कि ये भविश्वानी है मैं बस देख रहा हूँ कि ये शुरू हो चुका है अगले 50 या 100 सालों में अगर 25 से 50 प्रतिश्रत लोग आत्महत्या कर लें तो आपको हैरान नहीं होना चाहिए क्योंकि जीवन थोड़ा उत्साह चाहता है अगर बिना अनुभव के आपको बहुत ज्यादा जानकारी हो जाती है तो वो उल्लास जा चुका होगा और आपमें ज्यान का एक जूटा भाव बहुत गहरा हो जाएगा बुद्धी का यही खत्रा है क्योंकि बुद्धी हर चीज की चीरफाड करना चाहती है बुद्धी चाकू की तरह होती है जितनी पैनी उतनी अच्छी यह चीरफाड करके जानना चाहती है चीरफाड कुछ चीजों के साथ कारगर होती है जीवन के सारे पहलूँ के साथ नहीं अगर आप जानना चाहते हैं वो बिचारा मेंधक यादे आपको? वो बिचारा मेंधक जिसे आपने सूली पर टांग दिया था और उस यातना से जो महान ग्यान आपको मिला, वो अविश्वस्णी है, कितना ग्यान, उस मेंधक ने जो यातना सही, उसके मुकाबले जो ग्यान आपने हसिल किया, वो वाकई अविश्वस्णी है वो सब आपको पता चल गया अब अचानक आपके मन में जिस मा को अभी तक अंदेखा कर रखा था आज उसी मा को आप जानना चाते हैं कृपिया एक पैना चाकू लीजिए चीर फाड शुरू कर दीजिए आप उनके जिगर, गुर्दे, दिल के बारे में सब कुछ जान जाएं लेकिन आपके पास मा नहीं बची होगी, बस इतना है तो जीवन को तोड़ फोड़ कर नहीं जाना जा सकता भौतिक चीजों के टुकड़े करके आप उन्हें जान सकते हैं आप जीवन को टुकड़ों में विभाजित करके नहीं जान सकते लेकिन बुद्धी की प्रकृती ऐसी है पूरा आधुनिक विज्ञान इंसानी बुद्धी से विक्सित हुआ है चूंकि इसने तकनीकी फायदे दिये हैं तो आप इसके खिलाफ तरक नहीं कर सकते क्योंकि लोग वो बस अपने आइफोन का मजा ले रहे हैं उन्हें लगता है कि वो वैग्यानिक हैं क्योंकि वो ये कर सकते हैं टेक्नोलोजी अच्छी बात है इसने हमें काफी आराम और सुविधाएं दी हैं और कौन सी चीज बुद्धी को पकड़ती है और कितनी स्थिर्टा से तो मन का अगला आयाम पहले को बुद्धी कहते हैं दूसरे आयाम को एहंकार कहते हैं एहंकार का मतलब इगो वगरे नहीं होता बलकि पहचान होता है जिस भी चीज से आपके पहचान जुड़ी है आपकी बुद्धी सिर्फ उसी के इर्दगिर्द काम करती है अगर आप अपनी पहचान को किसी देश से जोड़ते हैं अगर आप कहते हैं मैं भारती हूँ तो हर भारती चीज सुन्दर दिखती है अगर आप सीमा के पार जाते हैं और कहते हैं कि आप कोई और हैं तो वो सब सुन्दर दिखता है जिससे भी आप अपनी पहचान जोडते हैं उसी के साथ आपकी बुद्धी काम करती है तो एहंकार पहचान है आपके एहंकार का निर्मान कितने सचेतन तोर पर और कितनी स्थिरता से हुआ है यही तए करेगा कि आपकी बुद्धी कितनी असरदार है इसके सिर्फ पैने होने का ये मतलब नहीं है कि ये असरदार भी होगी क्योंकि पैनी बुद्धी या एक पैना चाकू दोनों ही आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं अगर आपके पास एक पैना चाकू है और आपके हाथ में स्थिरता नहीं है तो आप खुद को ही हर जगा काट डालेंगे बस यही हो रहा है इंसान की पीड़ा बस यही है आप नहीं जानते कि इस बुद्धी को अपने हाथों में कैसे पकड़ना है हर रोज आप खुद को काट रहे हैं सारी पीड़ा सेल्फ हेल्प के जरी आई है क्योंकि आपका मनी आपको हर समय यह पीड़ा दे रहा है चाहे जो हो जाए लोग दुखी रहते हैं हर समय लोग दुखी रहते हैं क्योंकि वो नहीं जानते कि इस बुद्धी को कैसे थामना है अगर आपके पास केंचवे का दिमाग होता तो आप काफी शान्त होते हैं आप कई तरीकों से अपनी बुद्धी के पैने पन को कम करनी की कोशिश कर रहे हैं सराप से, नशिली दवाओं से, जरूरत से ज्यादा खा कर आप किसी तरह इसके पैने पन को दूर करना चाहते हैं क्योंकि ये चुपती रहती है ये इसलिए नहीं चुपती क्योंकि इसकी प्रकृती ऐसी है ये चुपती इसलिए है क्योंकि आपको इसे थामना नहीं आता मन के अगले आयाम को मनस कहते हैं जो यादों का विशाल भंडार है ये यहां वहां नहीं है, पूरे शरीर में यादे मौजूद है तो इसे मनो मय कोश कहते हैं यादों की विशाल गठरी ये यादें कई सतरों पर हैं लेकिन हभी हम उसकी बात नहीं करेंगे क्योंकि कुछ लोगों ने साफ-साफ मना कर दिया है वो दिमाग नहीं चाहते हैं, माफ कीजिए ये यादों से दूशित नहीं है इसमें किसी तरह की जरा भी यादाश्त नहीं होती ये बस विशुद्ध बुद्धि मत्ता ये इंटेलिजन्स है अगर आप इसे चू लेते हैं तब आपकी पहुँच उस तक हो जाती है जिसे आप स्रिष्टी का स्त्रोत कहते हैं क्योंकि हो सकता है कि आपके भीतर हर तरह की चीज़ें भरी हुई हो भगवान ये है, भगवान प्रेम है, भगवान करुणा है, जो कुछ भी है आप में से कोई यहाँ आईए इस मंच के कोने पर खड़े होकर जो चाहे वो प्रार्थना बोलिए और नीचे गिर जाईए मैं देखना चाहता हूँ कि आपके उपर करुणा बरस्ती है या हड़ी चटक जाती है ये सारी चीज़ें इसलिए बनाई गई क्योंकि जिस किसी चीज़ से कोई व्यक्ति वंचित होता है उस गुण को वो भगवान की अपनी धार्णा से जोड़ देगा भगवान के बारे में आपकी धार्णाय सिर्फ इसलिए बनी है क्योंकि आप नहीं जानते कि ये स्रिष्टी कैसे बनी है चूँकि आपके पास कोई जवाब नहीं है आपने कुछ कल्पना कर ली चूँकि आप इंसान है आपने कहा एक बड़ा इंसान वहाँ उपर बैठा है अगर किसी ने पूछा वो ये सब कैसे कर सकता है उनके दस हाथ हैं वो बहुत सी चीज़ें करते हैं तुम्हारे जैसे नहीं है कुछ भी ये बच्चों के लिए ठीक है लेकिन चूँकि आप नहीं जानते कि स्रिष्टी की रचना कैसे हुई आपने अपनी व्याख्या बना ली तो वो जो स्रिष्टी का स्त्रोथ है जो मैं या कोई और कहता है उस पर विश्वास मत कीजे स्रिष्टी की सिर्फ एक रचना पर गौर कीजे बस एक फूल लीजे इसे ध्यान से देखिए एक पत्ती या एक परमानू या एक चीटी को ध्यान से देखिए आपको ऐसी अद्भुद बुद्धिमत्ता के दर्शन होंगे जिसकी आपने कभी कल्पना भी नहीं की होगी लेकिन किसीने आपको नहीं बताया कि इश्वर बुद्धी मत्ता है लेकिन इस संस्कृतिने आपसे ये बात कई तरीके से कहिए उन्होंने आपको चिदाकाश और चिदंबर वगरे के बारे में बताया आपको ये बताने के लिए कि अगर आप अपने चित्त को छू लेते हैं तो सारा अस्तित्व आपका हो जाता है जो कुछ भी जानने योग्य है वो यहीं है क्योंकि आपकी पहुँच स्रिष्टी के स्त्रोत तक है तो ये आपके मन के चार आयाम है दुर्भाग्य से आधुनिक शिक्षप पद्धती मानती है कि सिर्फ जानकारी ठूसने और बुद्धी को पहना रखने से ही सब कुछ हो जाएगा नहीं खुशाली लाने के लिए आप इस धर्ती की चीर फाड़ करके रख देंगे आप इस ग्रह को ही खो सकते हैं या फिर आप किसे दूसरे ग्रह पर जा सकते हैं और वहाँ पर भी अपना काम शुरू कर सकते हैं लेकिन खुशाली नहीं आएगी अगर खुशाली होनी है तो आपको इसके भीतर थोड़ा ज्यादा गहरा खोदना होगा वरना कुछ नहीं होगा